17 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने सेम सेक्स मैरिज पर वर्डिक्ट दिया और कहा कि वो भारत में सेम सेक्स मैरिज को रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया के कई सारे ऐसे देश हैं जहां पर सेम सेक्स मैरिज लीगल है? जी हाँ, यानी कि अगर आप गे कपल हैं या फिर आप लेस्बियन कपल हैं तो आप शादी कर सकते हैं और आप पर किसी भी तरह की कोई पेनल्टी या फिर कोई चार्ज नहीं लगाया जाएगा। लेकिन वो देश कौन-कौन से हैं और किस ईयर में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज किया गया था, आज इस वीडियो में खास तौर पर इसी पर बात होगी। हम आपको उन कंट्रीज के नाम बताएंगे और साथ में बताएंगे कि किस साल में सेम सेक्स मैरिज लीगलाइज कर दिया गया था। तो चलिए, अगर आपके मन में भी ये सवाल थे या फिर आप इसके बारे में जानना चाहते थे तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, बीच में स्किप ना करें ताकि कोई भी नाम आपसे ना छूटे। तो चलिए शुरू करते हैं। हाय, मेरा नाम है नेहा उपाध्याय और आप सबका बहुत स्वागत है NBT Tech-Ed के इस खास वीडियो में। इस वीडियो में खास तौर पर बात होने वाली है उन देशों के बारे में जहां पर सेम सेक्स मैरिज यानी कि समलैंगिक विवाह लीगल है। सबसे पहले इस लिस्ट में नाम आता है नीदरलैंड्स का। नीदरलैंड्स ने 2001 में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया था। उसके बाद बारी आती है बेल्जियम की। 2003 में बेल्जियम ने भी इसे लीगलाइज कर दिया था। फिर 2005 में कनाडा और स्पेन ने इसे लीगलाइज कर दिया था और उसके बाद 2006 में साउथ अफ्रीका ने इसे लीगलाइज किया। 2009 में नॉर्वे ने सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया। वहीं स्वीडन ने भी इसी साल अपने देश में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया। बात अगर आइसलैंड की हो तो आइसलैंड ने 2010 में और पुर्तगाल ने भी 2010 में और अर्जेंटीना ने भी 2010 में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया था। अगली बारी आती है डेनमार्क की और उरुग्वे की। डेनमार्क ने 2012 में और उरुग्वे ने 2013 में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया। वहीं न्यूजीलैंड, फ्रांस और ब्राजील ने भी 2013 में ही इसे अपने देश में लीगलाइज कर दिया था। लेकिन बात अगर इंग्लैंड और वेल्स की हो तो 2014 में स्कॉटलैंड ने भी 2014 में इसे लीगलाइज कर दिया था। 2015 में आयरलैंड और यूनाइटेड स्टेट्स ने इसे लीगलाइज कर दिया था। वहीं 2016 में ग्रीनलैंड और कोलंबिया ने भी सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज करके हरी झंडी दे दी थी। फिनलैंड और जर्मनी की बात करें तो 2017 में इन दोनों देशों ने सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया था। साथ ही ऑस्ट्रेलिया भी वो देश है जिसने 2017 में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया था। बात अगर 2019 की हो तो ऑस्ट्रिया, ताइवान और इक्वाडोर जैसे देशों ने 2019 में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज किया। वहीं बात अगर 2020 की हो तो आयरलैंड और कोस्टारिका जैसे देशों ने भी इसे हरी झंडी दे दी।
स्विट्जरलैंड, मैक्सिको और चिले ने 2022 में अपने देशों में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया। साथ ही स्लोवेनिया और क्यूबा ने भी 2022 में ही सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया था। हाल ही में इस साल एंडोरा ने भी सेम सेक्स मैरिज को अपने देश में लीगलाइज करके हरी झंडी दे दी है। सो, ये सारे नाम हैं उन देशों के जहां पर सेम सेक्स मैरिज अलाउड है और लीगल है, यानी कि अगर आप लेस्बियन कपल हैं या फिर आप गे कपल हैं तो आप बिना डरे या फिर बिना किसी पेनल्टी के शादी कर सकते हैं। आपको वो सारे अधिकार मिलेंगे जो एक मैरिड कपल को मिलते हैं। सो, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। उम्मीद है कि इस जानकारी के बाद आपके नॉलेज में थोड़ा सा इजाफा ज़रूर हुआ होगा। और साथ ही आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए ये भी बताइए कि आप इन देशों के बारे में क्या सोचते हैं और जो सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया है आप उसके बारे में क्या सोचते हैं। अगर आप ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस, करंट अफेयर से रिलेटेड वीडियोस और एजुकेशन से जुड़े वीडियोस और देखना चाहते हैं तो आज ही सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल। इस वीडियो में इतना ही, अगली बार फिर आएंगे आपके सामने ऐसी ही एक जानकारी भरी वीडियो के साथ। तब तक मुझे यानी नेहा को दीजिए इजाजत। Stay tuned to NBT Tech.